हेलो दोस्तों, आशा है कि आप लोग अच्छे होंगे और आप लोगों को छठ पूजा की ढेर सारी शुभकामनाएँ। चलिए आज मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ आलू गोभी की सब्ज़ी, जो बहुत सिंपल है और बहुत टेस्टी बनती है बिना प्याज लहसुन के। आलू हम उबाल लेंगे और गोभी को मोटा मोटा काट लेंगे बड़ा साइज़ में और उसे हल्का तेल देकर, नमक देकर कुछ देर भुनेंगे ताकि गोभी पक भी जाए, क्योंकि आलू तो उबला हुआ है। आलू को उबाल कर छील के रख दिया है साइड में और गोभी को फ्राई कर रहे हैं। और ये जो गोभी के साइड नीचे वाला जो डंठल में लगा हुआ रहता है, आज हम ये भी सब्ज़ी में डालेंगे। और यकीन मानिए ख़राब नहीं लगता है, अच्छा ही लगता है टेस्ट। ये चूँकि बहुत हेल्दी भी होता है, इसमें जो ये हरा हरा पार्ट है वो बहुत अच्छा होता है, साग के जैसे खाते हैं, तो इसमें हमें मिला के बना रहे हैं। एक बार ज़रूर इस सब्ज़ी को ट्राई करें, बहुत अच्छा बनता है। बिना प्याज लहसुन के इतनी टेस्टी सब्ज़ी बनती है जो आपको बार बार बनाएँगे इस आलू gobhi ki sabji की। इसे ढक ढक कर पकाएँगे। आलू उबला हुआ है इसलिए गोभी एकदम पक्का होना चाहिए। देखिए जब पक गया है पूरा गोभी, काटने से कट रहा है तो इसे निकाल लेंगे। अब मसाला निकालेंगे। मसाला में वही रेगुलर मसाले होंगे, हल्दी, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, सब थोड़ा थोड़ा करके आप जितना सब्ज़ी बना रहे हैं उस अनुसार आप मसाला अपना कम ज़्यादा कर सकते हैं। एक एक चम्मच में सब कुछ दे रही हूँ। एक चम्मच मिर्ची पाउडर भी है और मैं इसमें थोड़ा सा दही मिलाऊँगी। ये ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद हो तो डालिए। ये थोड़ा सा मैंने सब्ज़ी मसाला डाला, या सब्ज़ी मसाला कोई से भी ब्रांड का ले सकते हैं, किचन किंग, ये डेढ़ चम्मच दिया है। और एक चम्मच दही डालकर मैं इसे मिलाऊँगी। दही बिल्कुल ऑप्शनल है, आप डालें, थोड़ा टेस्ट बदल जाता है। और अगर आप नहीं डालना चाहते हैं, कितना को नहीं पसंद आता है, तो आप स्किप भी कर सकते हैं। तो ये उसके बाद मसाला उधर बना के साइड करके रख दिया है। अब हम लोग इसमें टमाटर काट कर डालेंगे, थोड़ा सा जीरा का तड़का लगाएँगे तेल में और उसमें टमाटर डालकर भुनेंगे। हाँ, थोड़ा सा हींग डाल देते हैं। जब हम लोग प्याज लहसुन नहीं डालते हैं तो हींग का स्वाद बहुत अच्छा आता है सब्ज़ी में, तो आप थोड़ा सा हींग ज़रूर डालें, सब्ज़ी में टेस्ट भी लाता है और हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा होता है हींग पाचन में। तो हींग सबसे बेस्ट होता है। जब आप प्याज लहसुन भी बनाएं तब भी आप हींग डाल सकते हैं सब्ज़ी में, दाल में। टमाटर डालकर कुछ देर से पकाएंगे जब तक टमाटर गल ना जाए। इधर मसाला में सब कुछ तो डाल ही दिया है और उसे दही में डालकर मिक्स कर लिए।
एक पेस्ट के जैसे मसाला को तैयार कर देंगे और इधर टमाटर भी पक गया है। अगर आपको अच्छा लग रहा है मेरा recipe तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, एक लाइक they दें और शेयर करना मत भूलें। जिन जिन को आपको लगता है कि शेयर करना चाहिए उन्हें ज़रूर शेयर करें। ये टमाटर के साथ ही मैं इसमें ये गोभी का कटा हुआ पार्ट्स भी डाल रही हूँ ताकि वो भी पक जाए टमाटर के साथ। कुछ देर के बाद इस, भुनने के बाद इसमें हम लोग मसाले भी ऐड कर देंगे, जो हमने पेस्ट बनाकर रखा था मसाला का, वो इसमें मिला देंगे और मसाला को भी थोड़ी देर तक भूनते हुए पकाएँगे। ज़्यादा समय भी नहीं लगता है इस सब्ज़ी को बनाने में। क्यों चूँकि प्याज नहीं डाल रहे हैं तो इसे ज़्यादा नहीं भूनेंगे तो भी देखिए कलर कितना अच्छा आया है। एकदम लग रहा है जैसे बिना कुछ दिए भी इतना यमी सा दिख ही रहा है, आदमी को देख के ही खाना खाने का मन करने लगता है। इसलिए खाना ऐसा दिखना चाहिए जो भूख जगा दे। ये देखिए आलू को भी मैंने फोड़ लिया है मोटा मोटा और गोभी फ्राई हो चुका है, अब इसमें हम मिला देंगे। और आलू और गोभी को हम लोग मसाले के साथ कुछ देर भूनेंगे, तेज़ आंच पर भूनेंगे। अच्छा भूनने से सब्ज़ी में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। आप इस बात को हमेशा ध्यान रखें, मसाला अलग भुन, ये मत सोचिए कि मसाला भुन गया तो हो गया, नहीं। मसाले के डालने के बाद सब्ज़ी साथ में भुनना बहुत ज़रूरी होता है। मिला मिला कर इसे साइड में लग रहा है तो इसे हटा हटा कर हम इसे कुछ देर तक अच्छा भुन भुन के खुशबू आने लगेगा, तब तक इसे भुनेंगे। aalu gobhi ki sabji सब बनाते हैं, सब अपने अपने स्टाइल में बनाते हैं। एक बार आप मेरे तरीके से बना कर देखिए, यकीन मानिए आपको बहुत पसंद आएगा। और भुनने के बाद वो एक क्लिप मिस हो गया, मैंने इसमें पानी डाल दिया जितना ज़रूरत हो। और ये लास्ट में खौल जाने के बाद सब्ज़ी हम एक तड़का लगाएँगे। सिंपल सा तड़का है जीरा और घी का, लेकिन ये तड़का लगाने से बहुत यमी सा टेस्ट आता है, आप बहुत ही अलग सा फ्लेवर हो जाता है। तो आप एक बार डाल के देखिए। और इसमें मैंने जब जीरा तड़क गया तो इसमें मैंने थोड़ा सा कस्तूरी मेथी भी डाल दिया है और इसे बस सब्ज़ी में डाल देंगे, ढक देंगे, हो गया सब्ज़ी तैयार। वैसे सब्ज़ी तैयार हो गया, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, एक लाइक कर दे और आगे मेरे चैनल पे बहुत सारी recipe है, आप उससे भी चेक करना ना भूलें।
देखिए सब्ज़ी कितनी अच्छी लग रही है।